खबर सुहागपूर से करमचारियों ने लिए पलक मती नंदी को संरक्षित करने की शपत कारयाले नगर परिशय सुहागपूर में शुकरवार को मिशन लाइफ के अंतरकद केंद्री प्रदूशन नियंतरन बोर्ड के तत्वधान में पलक मती नंदी संरक्षन के लिए जंज मती नदी को संरक्षित करने की बात कही नदी को किस प्रकार से साफ सुत्रा और पुनर जीवित किया जा सकता है इस विशय में अपना विशेश व्याख्यान दिया डॉक्टर शुकला ने बताया कि वो आगे भी पलक मती नदी संरक्षन हेतू नगर में आते रहेंगे नदी को कलकल बहती देखने हेतू हर संभव प्रयास करेंगे नगर को कच्रा मुक्त बनाने और सिंगल यूज प्लास्टिक को कम करने के लिए भी जानकारियां दी समस्त करमशारियों को पर्यावरण को प्रदूशित नहीं करने की गौर्दलब है देश में वर्तमान में मिशन लाइव अभियान का आयूजन किया जा रहा जिसके अंतरगत अलग-लग गतिविदियों का आयूजन किया जा रहा जिसमें पर्यावरण प्रदूशन ठोस अप्षिश्ट प्रबंधन आर य案र केंद्रों के स्थापना आदी गतिविदियों का आयुजन किया जारा, इस दोरान प्रदूशन नियंतरन बोर्ड के वैज्यानिक डॉक्टर योगेंदर कुमार सकसीना, सचिन कुमार साहू, शिवशंकर शुकला, शैलेंदर बगेल, नगर परिशत की मुख्य, नगर पालिका अधिकारी, दीपक कुम रानवे संजय परसाई, सरला संकत, रजनी ठाकूर, एच एल परते, सही समस्त करमचारी उपस्थित रहेगे। पर नेचलर तरीके से एक होता है, जब पानी उचार खाता है, उच्कार खाया और उसके बाद चांदी होगा है, श्याइद कुछ लोगों को समझ में निया ओवर में बताता हूं जो स्लज होता है नदी के अंदर जो सिलज होता है एलेशन के बार में उसको माइक्रोब्स क्या करते हैं उनको ऑक्सीजन की रही और वह जो पनूशे को तर्सका लेते हैं बचाना हमारे जीवत को बचाने के बावारे प्रियावन को बचाने के लिए अपनी देनी जीवन में हर सम्भा पता हुआ हुआ प्रियावन के लिए अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और हाँ पैल आइकन दबाना न भूलें क्योंकि हबर हमारी पैसला जनतंत्र का